तो जय गणनायक गिरजा सुवन जय जय श्री गणराज। हम आस तुम्हारी में जिए, सिद्ध करो सब काज। तो जय जय माता सरस्वती और विनय करें हर बार। आस तुम्हारी ही लगी सुशरण Brijesh कुमार। आदरणीय समस्त श्रोता बंधु, सोनोटेक कैसेट कंपनी की तरफ से ये कहानी जो हम आपके समक्ष लेके चल रहे हैं, आइए गौर करते हैं। वैसे तोता मैना के कई प्रोग्राम आप लोगों ने सुने होंगे और एक ये कथा जो हम लेके चल रहे हैं उससे थोड़ा हटके देखते हैं, गौर करते हैं तोता मैना की कहानी की ओर कि एक दिन वो तोता उस मैना से कहता है कि सुनो, औरतें कितनी बेवफा हैं, इस बात के बारे में तुम्हें नहीं मालूम। बोली कैसे बेवफा हैं? का सुनिए, एक राजा का लड़का था, एक साहूकार का लड़का था और एक उनके दीवान का लड़का था। तीन लड़कों में बड़ा प्रेम था, बड़ा हित था। तो राजा का एक राजकुमार, एक था साहूकार, एक लड़का दीवान का जो सबसे था होशियार। एक राजा का लड़का, एक साहूकार का लड़का, लेकिन जो दीवान का लड़का था यह सबसे होशियार था। तीनों में बड़ा हित था, बड़ा प्रेम था। तो एक दिन ऐसा हुआ, राजा का लड़का अपने मित्रों से बोला है, भैया मेरी बात सुनिए, और हम तुम तीनों जने मित्र हैं घने, सुनो मेरी बानी, और कल चले ससुराल को के मोको विदा करानी।
राजकुमार अपने मित्रों से, अपने साथियों से बोला है, ए हम तुम तीनों जने मित्र ही घने, सुनो मेरी बानी, सुनो मेरी बानी। हम कल चले ससुराल को के सुबह विदा करानी। और बोला, ए बहुत दिना के बाद आई याद, सुनो मेरी बानी, सुनो कहानी। कोई रास्ता देखते हुए मेरी रानी, रास्ता देखते हुए मेरी रानी। जवाब दिया अपने मित्रों से, ये कहा कि तुम मेरे साथ चलो और कल हम अपनी ससुराल जाएंगे और अपनी हम विदा करके ले आएंगे, लेकिन हम अकेले नहीं जाएंगे, तुम दोनों भाई हमारे साथ चलो। नतीजा यह हुआ साथियों, तीनों मित्र जो थे, राजकुमार की शादी होने के बाद काफी समय बीत गया था, तो उसकी विदा कराने के लिए एक साहूकार का लड़का, एक दीवान का लड़का और तीसरा वो राजा का राजकुमार। अरे घोड़न की करी सवारी, अरे घोड़न की करी है सवारी, नहीं पल की करी है अवारी। तीनों मगन भय दिल भारी, हाय ससुराल की राह निहारी। तीनों राजकुमार की ससुराल के लिए चलते हैं और आगे को बढ़ते हुए धीरे धीरे ये पहुंच गए ससुराल के पास में। और जब राजा की लड़का के ससुराल के पास में पहुंच गए तो तीनों खड़े हो गए एक जगह पे, और एक जगह पे खड़े होकर के आपस में बातें की, देखो भैया अब हम तो अपने ससुराल जाएंगे, लेकिन तुम कहाँ जाएंगे? तो जवाब दिया, आप चिंता न करो, हम रात भर यहां कोई सराय देख लेंगे, हम उसमें रुकेंगे, तुम ससुराल में जाओ। हुआ ऐसा, अरे तीनों ने आपस में कह अपनी सलाह मिलाई, दीवान का लड़का बोला है, हे राजकुमार, तुम तो जाओ ससुराल में, हम रुके कहीं पे जाई। बोला महाराज रुकेंगे किसी सराय में जाए, और कल सवेरे जल्दी आइयो अपनी विदा कराए। सोई छोड़ के अपने मित्रन को फिर को बेटा चल दीनो, सोई छोड़ के अपने मित्रन को जब बेटा चल दीनो, और बेटा चल दीनो रास्ता में बेटा चल दीनो के फौरन बेटा चल दीनो। सोई छोड़ के अपने मित्रन को जब बेटा चल दीनो। साथियों, जब दीवान के लड़का ने ये कहा तुम तो अपनी ससुराल के लिए चले जाओ और हम रात भर कहीं यहीं रुकेंगे, और उसके बाद सुबह जब विदा करा के आओ तो इसी जगह पे मिलना जहां हम लोग खड़े हैं। तो राजकुमार जो था वो अपनी ससुराल के लिए चला गया। अब साहूकार का लड़का और एक दीवान का लड़का, ये दो रह गए। दोनों एक सराय में रुकने के लिए आगे को बढ़े हैं। हुआ क्या, जरा गौर करें। और राजकुमार ससुराल की और लीनी सीध लगाए, उत लड़का दीवान को सो गो सराय में आए। राजकुमार चला गया अपनी ससुराल के लिए। दीवान का लड़का और एक साहूकार का बेटा, ये दोनों एक सराय में रुकने के लिए पहुंचे हैं। और जैसे ही अंदर घुसे हैं तो सराय के दरवाजे पे एक बुढ़िया खड़ी है और बुढ़िया उन दोनों को देख करके रोने लगी, रोने लगी कि दरवाजे पे बुढ़िया पाई और वो देखी कुंवर को रोने लगी।
राजकुमार चला गया अपनी ससुराल में। इधर वो साहूकार का बेटा और एक दीवान का बेटा दोनों जैसे सराय में घुसे हैं तो दरवाजे पे एक बुढ़िया बैठी थी। दोनों की सूरत देख करके बहुत रोई। दरवाजे पे बुढ़िया पाई, वो देख दोनों को रोने लगी। उनकी सूरत को देख देख व्याकुल अति मन में होने लगी। मन में बहुत परेशान। और जब बुढ़िया रोने लगी, दीवान का लड़का गौर से देखने लगा कि आखिर ऐसी कौन सी कहानी बनी जो ये बुढ़िया देख करके रोई काहे को, लेकिन चुपचाप चला गया अंदर। हुआ ऐसा, जब दोनों चले गए अंदर, तब साहूकार वरानो है। एक वैश्या की सूरत देखी तो हुई बैठो दीवानो है। बुढ़िया को रोते हुए छोड़ करके चला गए। और जैसे वो चले गए दोनों अंदर जब पहुंचे हैं तो साहूकार का बेटा देखता है कि एक सामने वैश्या खड़ी है और उस वैश्या को निहार करके, उस वैश्या की तंदुरुस्ती को देख करके, वो वैश्या, अरे वैश्या क्या थी, वो दूर खड़ी हुई है और वो वैश्या कि वो तो लहर लहर लहराती है, कछु तिरछी नजर घुमाती है। वो दूर से देखा साहूकार के लड़का ने कि वो वैश्या जो देखने में बहुत सुंदर है, नतीजा यह हुआ कि उसके सूरत के बंधन में फंस गया वो वैश्या। अरे लहर लहर लहराती है, हाय तिरछी नजर घुमाती है वो। और मंद मंद मुस्कुराती है, नैनन से चोट चलाती है रे वो। जब देखा उस वैश्या को, तो उस वैश्या को निहार करके वो लड़का उसकी सूरत पे बिल्कुल पागल हो गया, जो साहूकार का लड़का था। और अपने साथी दीवान के लड़का से कहता है कि भैया चाहे कुछ भी करो, लेकिन इस वैश्या को किसी न किसी तरीका से मुझे मिला दो, क्योंकि इसके बिना हम जीवित नहीं रहेंगे। तो हुआ ऐसा कि दीवान का लड़का जो बहुत चालाक था, कोई न कोई उपाय करने के बाद और उस वैश्या को ले आता है समझा बुझा करके, और ला करके अपने मित्र साहूकार के पास छोड़ देता है। और वैश्या को अपने मित्र साहूकार के पास छोड़ करके उसे उस बुढ़िया का ध्यान आया कि जब हम सराय में घुसे थे तो बुढ़िया हमें देख करके रोई काहे को, चलो हम ये पूछेंगे कि ये रोई क्यों। तो कर वैश्या को पास में आई बुढ़िया की याद, और क्यों रोई मोय देख के हम जाए करें फरियाद। दीवान के लड़का ने सोचा चलो ये तो काम हमारा खत्म हुआ, वैश्या को तो हमने इसके पास छोड़ दिया, अब ये पूछे कि बुढ़िया हमें देख के रोई काहे को। धीरे धीरे चल दिया और दरवाजे पे पहुंचा और उस बुढ़िया से कहने लगा, मां केवल हमें एक बात बताओ कि जैसे ही हम सराय में घुसे, जैसे ही हम दोनों भाइयों ने सराय में प्रवेश किया, तो तुम हमें देख के रोई काहे को। बुढ़िया कहने लगी, बेटा तुम तो चले आए, तुम्हारा कुछ नहीं होगा, लेकिन बेटा एक बात मेरी सुन लो। अरे अपने मित्र को बेटा मेरे लीजो आज बचाई, अरे अपने मित्र को कुमर हमारे लीजो लला बचाई, रहे नागिन जाके पास में के लिए रात में खाई। बेटा हम केवल इसलिए रोए, ये वैश्या वो है जिसने पता नहीं कितने इंसानों की जान ले ली। एक नागिन इसके पास रहती है और वो रात में डस लेती है मुसाफिर को। लेकिन पुत्र तुम्हारी सूरत को निहार करके हमें बड़ा खेद है, बड़ा कष्ट है। ले नागिन जाके पास में के लिए रात में खाई, मेरे लाल प्रेम में नारी लेती फसाई, और जाने कितने सूरत पे है गए हैं जान गमाए। सोई सुन के इतनी बात हो सब बैठा के उड़ी गए हैं, सोई सुन के इतनी बात हो सब बैठा के उड़ी गए हैं, बेटा के उड़ी गए हैं रे हो सब बेटा के उड़ी गए हैं। सोई सुन के इतनी बात हो सब बेटा के उड़ी गए हैं। उस बुढ़िया ने सारी कहानी सुनाई और जवाब दिया, मेरे लाल तुम दोनों की सूरत देख करके हमें बड़ा खेद है, बड़ा कष्ट है कि ये स्त्री, ये वैश्या वो है जो अपने सूरत में फंसा लेती है सबको, और इसके हुस्न को देखने के बाद में सब पागल हो जाते हैं। और रात में इसके पास एक नागिन रहती है, वो नागिन डस लेती है और वो जान से मर जाता है। इसलिए तुम किसी तरीका से अपने मित्र को बचा लो। और जो ये वचन सुने तो दीवान के लड़का के होश उड़ गए। इसका मतलब है मेरा भाई रात में मारा जाएगा, इस वैश्या के चक्कर में चला गया। क्या देखा, वैश्या और वो साहूकार का लड़का दोनों गहरी नींद में सो रहे हैं। रात में तलवार लेकर के वो दीवान का लड़का वहीं बैठ गया। हुआ ऐसा, अरे आधी रात हो न खोई आई, अरे आधी रात होना को आई और बेटा नागिन पड़ी दिखाई। जब देखा कि हमारा मित्र सो रहा है और वो नागिन आगे बढ़ रही है अपने मित्र की रक्षा करने के लिए, बाने कस की तेग चलाई और नागिन दही मार गिराई। जिस समय देखा उसने दूर से कि वो नागिन आगे को बढ़ रही है, आगे बढ़ा और उसने तलवार से नागिन को जान से मार दिया। लेकिन एक मुसीबत बन गई, जैसे ही वो नागिन मरी और साथ ही वो वैश्या भी मर गई। और जब वैश्या मर गई, लेकिन उसने समझ नहीं पाया कि वैश्या जिंदा है कि खत्म हो गई, और बाहर सराय से निकल गया। जब बाहर निकल गया तो उसने देखा चलो एक तो बात खत्म हो गई, अब हमारा मित्र बच गया, अब हमारे मित्र का कुछ नहीं बिगड़ेगा, अब हम चलें थोड़ा आगे बढ़ के देखें। तो आगे जब बढ़ा तो उसने क्या देखा, सराय से निकल करके जब आगे चला कि सामने से एक औरत आ रही है, बहुत सुंदर औरत, और वो औरत और कर सोलह सिंगारे सुंदरी नारी के बढ़ी अगारी, और चले मधुरिया चाल रे के चितवन जाकी न्यारी। हाँ साथियों, सराय में उस नागिन का वध करने के बाद उसने ये देखा कि अब हम आगे बढ़ के देखें है क्या, तो उसने क्या देखा कि एक बहुत सुंदर लड़की आ रही है, बहुत सुंदर लड़की, सोलह श्रृंगार किए हुए धीरे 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 रात में आगे को बढ़ती हुई जा रही है।
एक करी 16 सिंगार सुंदरी नारे के बढ़ी अगारी बढ़ी अगारी, और चले मधुरिया चाल रे के चित बने जाकी न्यारी। और वो लड़की जको सुंदर बदन विशेषक कहत Brijesh कथा अगारी, अब लेके तेगा लग गो तुरत पिछारी। और सुंदर बदन विशेषक कहत Brijesh कथा अगारी कथा अगारी, और लेके तेगा लगी गो तुरत पिछारी। जिस समय देखा कि एक बहुत सुंदर लड़की आगे को बढ़ती हुई 16 श्रृंगार किए हुए जा रही है रात के समय में, तो उसने सोचा ये अकेली कहां जा रही है, चलो चल के देखें। तलवार उठाई और उसी लड़की के पीछे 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 चल दिया। जंगल में वो लड़की पहुंची तो वो लड़की ने देखा कि एक फकीर बैठा हुआ है, और वो फकीर के पास जब पहुंची, लड़का दूर खड़ा हो गया और दूर से ही देखने लगा, देखें ये क्या करेगी। तो फकीर ने जब उसे देखा, वो फकीर कहने लगा अभी तक कहां रही, मैं पूछ रहा हूं इतनी देर कहां लगी? बोली आज मेरे सामने एक मजबूरी थी। क्या मजबूरी? के पिया हमारे बुलाए बे कारण आए गए मेरे द्वारे, और पति हमारे बुलाए बे कारण आए गए मेरे द्वारे, मैं तासे हुई गई लेटर, हाय तासे हुई गई लेटरे, ना आए पास तुम्हारे। लड़की कहने लगी मुझे माफ कीजिए, आज हमारे पति हमें बुलाने के लिए आ गए हैं और वो घर पर रुके हुए हैं, इससे हमें आने में समय लग गया, इसलिए मुझे क्षमा कर दीजिए।
महाराज अपना वचन निभाऊंगी और करियो मोखू माफ, सवेरे घर को जाऊंगी। लड़की ने जब हाथ जोड़ करके उससे विनती की और जवाब दिया, मुझे माफ कीजिए, मेरे पति घर पे आ गए हैं, इसलिए हमें आने में समय लग गया और हम कल सुबह अपनी ससुराल के लिए चले जाएंगे। आज ही तक की हमारी तुम्हारी मुलाकात थी, मुझे माफ कीजिए। लड़का देख रहा है दूर से बैठा हुआ कि इन दोनों में बातचीत क्या हो रही है। बाद में फकीर को क्रोध आ गया। अरे करे गुस्सायते अब मन में, अरे कर क्रोध के भारी मन में, तूने बहकाओ बातन में। अरे नहीं अब रही है घर में, अरे नहीं अब रही है घर में, बस है अपने पति के उर में। लड़की की बात सुनकर के उसे क्रोध आ गया और जवाब दिया, तू इसका मतलब यह है तू मुझे पागल समझ रही है, तू मुझे पागल बना रही है, तू अपने पति के साथ जाएगी और तू हमें धोखा दे जाएगी। खैर कोई बात नहीं, खैर कोई बात नहीं। अरे हम नारी करके राखत रे, पर हुई गो पतन हमारो। कोई नारी करके राखी रे के हुई गो पतन हमारो। तूने पागल दो बनाए रे, जादू है कर डारो। फकीर को क्रोध आ गया और कहने लगा, तेरे प्यार में हम पागल हो गए, अंधे हो गए। वो दीवान का लड़का दूर से देख रहा है कि इनमें क्या Natak हो रहा है। क्रोध में आ गया और इतना क्रोध आया उसे, महाराज फकीर ने बांध लई ने कधा के, लेके तेगा हाथ नारी की काट दई झटनाक।
सोई रोए के नारी भजी पिछारी हुई गई ख्वारी है। सोई रोए के नारी भरी पिछारी हुई गई ख्वारी है। अरे हुई गई ख्वारी है, जीवन की हुई गई ख्वारी है। सोई रोए के नारी भगी पिछारी हुई गई ख्वारी है। फकीर ने क्रोध में आकर के और उस औरत की नाक काट डाली, और नाक जैसी काटी वो औरत भागी और मन में ये सोचने लगी, ये क्या हुआ, अब मैं कैसे कहूंगी कि ये मेरी नाक कैसे कटी। अगर मैं ये कहूंगी कि फकीर ने नाक काट डाली तो समाज में मेरी बदनामी होगी, मुझे ऐसा नहीं कहना है, मुझे अपने पति के ऊपर दोष लगा देना चाहिए। वो नारी तो भाग खड़ी हुई, घर पे पहुंची, और इधर दीवान के लड़का ने जब देखा इसने बहुत बुरा किया, कितनी सुंदर लड़की थी और उसकी नाक काट डाली। तो दीवान का लड़का आगे बढ़ा और उसने आगे बढ़ करके नाय दिल में तरस विचारो है और कस के तेगा मारो है रे नाय। तोता कह रहा है सुन मैना, देखिए मर्द की वफादारी, जब औरत की नाक कट गई तो उस लड़का से रुका नहीं गया, बने कस के तेगा मारो है और बाको प्राण निकारो है बने। एकदम से उस दीवान के लड़का ने देखा कि इस लड़की की कोई गलती नहीं थी, लेकिन इसकी नाक काट डाली इसने। आगे बढ़ा और फकीर को उसने जान से मार दिया। जब फकीर को मार दिया, तलवार लेके और आगे के लिए चला, और वो औरत जिसकी नाक कट गई वो आई भागती हुई, जहां उसका पति सो रहा था, वह चिल्ला चिल्ला करके रोने लगी और कहने लगी, मेरे पति ने मेरी नाक काट डाली, मेरे पति ने मेरी नाक काट डाली। अरे गांव के लोगों, परिवार के लोगों, अरे सुनते क्यों नहीं हो, मेरे पति ने मेरी नाक काट डाली। वो स्त्री अरे जब धर के नारी चिल्लाई और सब जुरी गए लोग लुगाई।
अरे जब धर के नार चिल्लाई, अरे सब जुड़ गए लोग लुगाई, और बेटा को लो बंधवाई, कैसी आजू बावही आई। वो औरत जैसे चिल्लानी, तुरंत ही मोहल्ला के परिवार के सब लोग इकट्ठे हो गए और उसके पति को पकड़ के बांध लिया और जवाब दिया, अभी तो रात है, सुबह जब होगा तब राजा के दरबार में ले चलेंगे। इसने अपनी औरत की नाक काट डाली। वो बार बार विनती कर रहा है, भैया मेरा कोई कसूर नहीं, मैं तो सो रहा था, मुझे यही नहीं मालूम कि ये सब हुआ कैसे। औरत चिल्ला रही है बार बार, नहीं नहीं, इसी ने मेरी नाक काटी है। अब परिवार के लोग बोले कोई बात नहीं, सुबह राजा के दरबार में चलेंगे तब देखेंगे कि इसने ऐसा काहे को किया। अब इधर आ जाइए, गौर करते हैं आगे कि इधर वो दीवान का लड़का जो था, उस फकीर का वध करने के बाद में तलवार उठाई और आगे के लिए चल देता है। तो गौर करते हैं, तोता कहने लगा, सुन मैना, मैं आज समझ में आया कि औरतें कितनी बेवफा होती हैं, औरतें कितनी बदचलन होती हैं। तो देखिए जब वो दीवान का लड़का और आगे बढ़ा, फिर आगे क्या हुआ जरा गौर करें। हाँ साथियों, आइए देखते हैं, गौर करते हैं और आगे कि इधर वो फकीर का वध करने के बाद वो लड़का जंगल के लिए आगे को बढ़ा है। इतनो करके काम को गो जंगल की ओर, एक मंदिर के पास में सो देख रहो कर गौर। फकीर का वध करने के बाद जंगल में आगे के लिए बढ़ा है रात में, तो उसने क्या देखा, एक मंदिर है और मंदिर के पास में चार चोर बैठे हुए हैं, बदमाश बैठे हुए हैं। और दूर से देखने लगा कि ये करेंगे क्या। तो उन चारों ने देवी के मंदिर में सर झुकाया और दो कर जोरे हाथ, चरण में मात के आज नबाऊं, एक छोटो सो वरदान री के मात भगवती पाऊं।
दूर से देख रहा है वो लड़का, वो चारों चोर जो थे, बदमाश जो थे, वो देवी के मंदिर में सर झुकाते हैं और विनती करते हैं, मोय मिले खूब धन माल जाऊं तत्काल, न देर न लगाऊं, न देर लगाऊं, राजा की बेटी की मैं भेंट चढ़ाऊं, राजा की बेटी की मैं भेंट चढ़ाऊं। दूर से देख रहा है वो चारों विनती करते हैं मां भगवती के मंदिर में कि अगर हमें खूब दौलत मिले, खूब धन मिले, तो हम हमारे जो राजा हैं उनकी लड़की की हम तुम्हारे यहां भेंट चढ़ाएंगे मां, केवल इतना वरदान मुझे दे दो। तो वो चारों चले गए और वो वहां बैठा रहा, देखता रहा, आखिर ये होगा क्या, ये करेंगे क्या। तो तोता कहता है, सुन मैना, औरत कितनी बेवफा है। देखिए कि जब वो चारों आगे को बढ़ते चले गए और थोड़ी देर के बाद में जब डाकू लौट के आए, देखा उस दीवान के पुत्र ने, और थोड़ी देर के बाद में जब डाकू लौट के आए, राजा की बिटिया को पलंग रे संग में लाए। जो देवी मां के मंदिर में ये कह के गए थे, अगर मुझे खूब दौलत मिली, खूब धन मिला, तो हम राजा की बेटी की वल चढ़ाएंगे। तो वो चारों राजा के बिटिया को पलंगा संग लेके आए। महाराज मंदिर के पास अब धरी उतारी और मारन के काजे उन्होंने के हाथ गई तलवार। सोई कर जीवन की याद लली, फिर मन में सकुजानी, सोई कर जीवन याद लली फिर मन में सकुचाली। देखिए विधि का विधान, वो दूर से देख रहा है, वो राजा की बेटी को उठा लाए और मंदिर में भेंट चढ़ाने के लिए आगे को बढ़े हैं। और जब मंदिर में भेंट चढ़ाने के लिए चले हैं, हाथ में तलवार उठाई, वो लड़का देख रहा है और धीरे से वो मंदिर में पहले ही पहुंच गया। जब देखा कि मंदिर के सामने खड़े हैं लड़की की भेंट चढ़ाने के लिए, और वो मंदिर में अंदर प्रवेश कर गया। लड़की अपने आप को अकेले में देखती है, उसके पास कोई उसका सहारा देने वाला नहीं है। तीन अलग बैठे हैं, एक भेंट चढ़ाने के लिए गया तो लड़की रोने लगी और सोचने लगी, परमेश्वर क्या मेरी गलती थी, क्या मेरी भूल थी, हे मां मेरी ऐसी कौन सी भूल थी जो आज हम तुम्हारे यहां मरने के लिए आए हैं। कि रोई गई ठाड़ी सुकुमारी, कोई सम्मुख मौत निहारी। जब लड़की रोने लगी और मन में सोचने लगी, ऐसी गलती कौन हमारी, ऐसी गलती कौन हमारी, जाबे बिना कसूर के मारी। रोई मरे मेरी महतारी, होए पिता को दुख भारी, कोई सम्मुख मौत निहारे। सामने मौत को निहार करके लड़की रोने लगी और सोचने लगी, मां देवी से आराधना करती है, विनती करती है कि मेरी ऐसी कौन सी गलती थी जो आज तुम्हारे दरबार में मेरे जीवन की आखिरी श्वासें हैं। क्या करूं, क्या करूं। विनती करे चरण सिर नावे, विनती करे चरण सिर नावे, कैसी करे कहां को जाबे, अपने मन की मैं किन्हें सुनाबे रे, कोई कर बिनती हारी, कोई सम्मुख मौत निहारे। वो लड़की रोती रही, लेकिन उन्होंने कोई बात नहीं सुनी और लड़की को मारने के लिए खड़ा कर लिया। और जब खड़ा कर लिया, हाथ में तलवार उठाई, क्योंकि हम तुमसे कह के गए थे कि अगर मुझे काफी दौलत मिलेगी तो मैं राजा की बेटी की भेंट चढ़ाएंगे। लड़का देखता रहा दीवान का, खड़ा रहा और उसके बाद उससे ये देखा नहीं गया। फिर अरे बने कस के तेग चलाई और दीनों झट मार गिराई। अरे बन कस के तेग चलाई और तीनों झट मार गिराई और बिटिया को लोई उठाई, हाय मंदिर के बीच छुपाई। एक जो मारने के लिए आया था, दीवान के पुत्र ने उसे जान से मार दिया। और मारने के बाद कहा, बहन तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारी रक्षा करेंगे, हम तुम्हारी मदद करेंगे, आप घबराएं नहीं, आप यहां खड़ी हो जाओ। जब वो लड़की अंधेरे में छुपा दी, बहुत देर हो गई, जब वो लौट के वापस नहीं आएगा तो दूसरा कहने लगा, ऐसा कैसे हुआ भाई, ये कहां चला गया, ये लौट के वापस क्यों नहीं आया? तो दूसरा चला, लड़का ने उसे भी मार दिया। कहने का मतलब मेरा यह है कि एक भी नहीं बचा, चारों को जान से मार दिया। और उसके बाद में लड़की को लीनो संग में फिर घर की सीध लगाई। तोता कहने लगा, सुन मैना, कैसी वफादारी थी पुरुष की, उसने उस लड़की को बचा लिया और उन्हें मार दिया। पूरा परिचय पूछा, लड़की ने बता दिया कि मैं यहां के राजा की लड़की हूं और ये मुझे जबरदस्ती उठा लाए। कहने लगा, कोई बात नहीं, चलो हम तुम्हारे घर पे पहुंचाते हैं, क्योंकि मैंने तुमसे बहन कहा है, तू मेरी धर्म की बहन है।
कन्या को लीनो साथ में फिर घर की सीध लगाई, और लेके आगे चल दो रे, लेके आगे चल दो रे, ना पल की देर लगाई। राजा की लड़की को छोड़ने के लिए घर के लिए चला है जब वो, लेकिन उस लड़की के विचार बदल गए। महाराज बेटी ने जोड़े दो हाथ, हम संग तुम्हारे रहे हैं, करियो ब्याह हमारे साथ। सोई सुन के इतनी बात कुमार ने अर्ज सुनाई है, सोई सुन के इतनी बात कुमार ने अर्ज सुनाई है। और अर्ज सुनाई है रे कुमार ने अर्ज सुनाई है रे, लला ने बात सुनाई है। सोई सुन के इतनी बात। भक्तजनों, लड़का जिस समय उस बेटी को लेकर चल देता है, लेकिन लड़की के विचार बदल गए और रास्ता में उस लड़की ने दीवान के लड़का से कहा, मेरी बात सुनिए, मैं तुमसे क्या कहना चाहती हूँ, तुमने मेरी जान बचाई है, बहुत बड़ा एहसान किया है, मैं तुमसे विवाह करना चाहती हूँ, तुमसे शादी करना चाहती हूँ, तुम मुझसे शादी कर लो। लड़का कहने लगा, पागल हो गई क्या है? जब मैंने तुम्हें बहन कहा तो बहन जब हमने कह दिया तो बहन के साथ शादी करें? ना ना ना, गलत बात है। बोली वो लड़की कि ऐसा न करो हम पे भारी। लड़की कहती है कि ऐसा न करो हम पे भारी, और तुम मेरी जान बचाई है।
तोता कह रहा है सुन मैना, कहा उस बच्चे ने जान बचाई और आज वही लड़की बोली, एहसान करो तुमने भारी जो मेरी जान बचाई है। तन मन तुम पे सब जार चुकी, मेरे संग में करो सगाई है। और बोली, तुमने हमारी जान बचाई है तो तुम मुझसे शादी कर लो, मैं तुम्हारे बिना जी नहीं पाऊंगी। मैंने क्या कहा? अरे आस हमारी पूर्ण करो, ना घर को चलो बुलाई है, अपने आंगन में ले चलियो, मेरे संग में करो सगाई है। लड़की ने दोनों हाथ जोड़ करके अनुरोध किया, तुम मुझसे बहन मत कहो, तुमने मेरी जान की रक्षा की है, तुमने मेरी जान बचाई है, तो तुम मुझसे शादी कर लो। अब मैं घर पे नहीं जाऊंगी और मैं तुम्हारे साथ रहूंगी। लड़का कहने लगा, पागल हो गई क्या है? जब मैंने तुझे अपनी बहन कहा तो ऐसा भविष्य में कभी नहीं होगा कि हम तुझसे शादी करें या तुझे अपने साथ रखें। राजा के महल में लड़की को छोड़ करके जैसे ही वो लड़का चला रात में, लड़की ने फिर रास्ता घेर ली। मेरी बात सुनो, ये मेरी बात सुनो ना, चले गए जो छोड़े तुम बिना नहीं जी पाऊंगी। बोली, अरे चले गए जो छोड़े तुम बिना नहीं जी पाऊंगी, और मानो मेरी बात के घर में जाने गमाऊंगी रे, संग में लियो लगाई है, और अपने आंगन में चल के कर लियो सगाई है।
अरे तुम बिना रह नहीं पाऊंगी, मोए घर में नीको न लगे जहर के घर में खाऊंगी। एक बात और सुन लो, अरे बात जो ना मेरी मानोगे, अरे बात जो ना मेरी मानोगे, दूंगी शोर मचाए बाद में तुम पछताओगे। और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो मैं यहां शोर मचा दूंगी, तुम्हें पकड़वा लूंगी, मेरे पिता तुम्हें फांसी लगवा देंगे, इसलिए तुम मुझसे शादी कर लो। लड़का कहने लगा पागल है क्या है, जब मैं 50 बार तुझसे मना कर चुका कि मैंने तुझसे बहन कहा है तो तू जीवन भर मेरी बहन रहेगी, मैं तुझसे शादी नहीं करूंगा। और जो लड़का उसकी आस छोड़ करके चला गया, तो लड़की ने चिल्लाए के कीनो है अति शोर, पहरेदारो तुम चलो मेरे घर में घुस गाओ चोर है। जैसे ही लड़का दौड़ा, लड़की ने चिल्ला करके कहा, अरे पहरेदारों कहां हो, ये चोर मेरे आंगन में छुपा था, इसे पकड़ लो और हमारे पिताजी के पास इसे लेके जाओ। पकड़ लियो बेटा तभी ले गए दरबार। तोता कह रहा है सुन मैना, कितनी वफादारी की उसने और उसी को बंधवा लिया। आरे पकड़ लियो बेटा तभी ले गए हैं दरबार, और उतमे जब बेश्या जगी तो नाई देखी सुकुमारी। देखिए दीवान के लड़का को बांध लिया और बांध करके राजा के सामने ले गए। और इधर जब राजा के सामने उसे ले गए, बैठाल दिया, और तब तक वो वैश्या जो खत्म हो गई थी, जब नागिन मार डाली और नागिन के साथ वो वैश्या मर गई, तो उसकी मां ने चिल्लाया, शोर मचाया कि साहूकार ने हमारी बेटी को जान से मार डाला। गांव के लोगों ने उस बच्चे को पकड़ लिया और पकड़ करके राजा के पास उसे भी लेके चले। और इधर वो रानी जिसकी नाक काट डाली थी उस फकीर ने, और उसने ये दोष लगा दिया था कि मेरे पति ने मेरी नाक काट डाली, तो उस राजकुमार को पकड़ करके राजा के पास के लिए चले। तीनों मित्र तीन जगह बंध गए।
ओ तो पकड़ के साहूकार चले दरबार न देर लगाई, और वैश्या दीनी मार रे के बहुत बड़ो अन्यायी। ए पकड़ के साहूकार न करिया बार न देर लगाई, न देर लगाई, जन वैश्या डारी मार रे के बहुत बड़ो अन्यायी। इधर वो साहूकार का लड़का पकड़ गया और उधर वो राजा का लड़का जो अपनी विदा कराने के लिए आया था, उत घिर गाओ राजकुमार, उत घिर गाओ राजकुमार, रोई रही नारी खूब चिल्लाई खूब चिल्लाई, हाय मेरे पति ने मेरी नाक कटाई, मेरे पति ने लई है नाक कटाई। देखिए विधि का विधान, तीनों मित्र बंध गए और एक ही राजा के दरबार में पहुंच गए। साहूकार का लड़का यह कहा कि तूने वैश्या का वध किया है, पकड़ करके उसके सामने राजा के सामने खड़ा कर दिया। और उधर वो राजा का लड़का जो अपनी पत्नी की विदा कराने के लिए गया था वो भी पकड़ गया, क्योंकि औरत चिल्लाने लगी मेरे पति ने मेरी नाक काट डाली, उसे भी पकड़ करके राजा के सामने खड़ा कर दिया। और उधर वो दीवान का लड़का वो भी पकड़ गया, क्योंकि राजा की लड़की ने उसे पकड़वा दिया कि तू मुझसे शादी नहीं करेगा तो मैं तुझे जान से मरवा दूंगी। अब तीनों बंध गए। सबसे पहले साहूकार के लड़का को बुलाया और जवाब दिया, है इधर आ, केवल हमें एक सवाल का उत्तर चाहिए, तू हमें यह बता कि तूने उस वैश्या का वध क्यों किया? मैं तुझसे यह पूछ रहा हूं कि तूने उस वैश्या का वध क्यों किया? वो कुछ कहने के लायक नहीं था, क्योंकि उसे कुछ पता ही नहीं था। दीवान का लड़का कहने लगा, महाराज मैं बताऊं? का बताओ। का सुनिए महाराज। अरे सुनो मेरे महाराज। दीवान का लड़का बोला, सुनो मेरे महाराज, इसमें सारो दोष हमारो, अरे मित्र के पीछे और जा वैश्या को मैंने जान से मारो।
साहूकार का लड़का कहने लगा, हमारे मित्र का कसूर नहीं है, दोष मेरा है, क्योंकि अगर इस वेश्या का किसी ने वध किया है तो मैंने किया है महाराज। अरे नागिन बन के चली रात में, नागिन बन के चली रात मैंने ये तेग चलाई, मार के नागिन ढाल के नीचे दीनी अरे छुपाई। माफ कीजिए श्रीमन, ये दोष इसका नहीं है, दोष मेरा है, क्योंकि मैंने इस वेश्या का वध किया है। ये मेरा मित्र है। रात के समय एक नागिन चली और नागिन ने मेरे मित्र को जैसे ही डसना चाहा, मैंने इसे मार दिया, और जैसे ही नागिन को मारा ये वेश्या खत्म हो गई। इसमें इसका कोई दोष नहीं है। और अगर तुम्हें हमारी बात पर विश्वास नहीं है तो आप दिखवा लीजिए उस सराय में जहां नागिन ढाल के नीचे अब भी छुपी हुई है। जो राजा ने दिखवाया तो यह हकीकत निकली। तो तुरंत ही उस वेश्या की मां को पकड़ा और जवाब दिया, इसे ले जा करके ऐसी सजा दो जो जीवन भर याद रखे। इसने इसे झूठा क्यों फंसाया? फिर दूसरे को बुलाया, राजकुमार से कहा, बेटा इधर आओ, ये तुम्हारी पत्नी है, तुम्हारी औरत है, और तुमने अपनी स्त्री की नाक काहे को काटी? मैं सवाल कर रहा हूं कि तुमने अपनी औरत की नाक क्यों काटी? उसे कुछ मालूम ही नहीं था, वो खड़ा का खड़ा रह गया। दीवान का लड़का कहने लगा, महाराज सुनिए, इसका भी उत्तर हम ही देंगे, नाक इसने नहीं काटी, बात यह है, ये जो औरत खड़ी है जो अपने पति के ऊपर दोष लगा रही है, अरे जाकी फकीर के संग में यारी, अरे जाकी फकीर के संग में यारी, और बाने जीवन दो है बिगारी। इसका दोष नहीं है महाराज, इस लड़की का हित है एक फकीर से। मैंने रात में देखा उस फकीर ने इसकी नाक काटी और इसके बदले में मैंने दुष्ट को दीनों मारी, चाहो तो वन में ले निहारी।
क्षमा कीजिए भगवान, ये दोष इसका नहीं है क्योंकि ये हमारा मित्र है, ये दोष भी हमारा है। इस औरत का हित है एक फकीर से, और ये रात में जब लेट पहुंची तो उस फकीर ने इसे तबाह कर दिया और इसकी नाक काट डाली और इसने अपने पति को झूठा दोष लगा दिया, और इसी के बदले में मैंने उस फकीर को जान से मार दिया। अगर विश्वास नहीं है तो उस दिखवा लीजिए, फकीर वहां पड़ा हुआ है। जो देखा महाराज खड़े के खड़े रह गए और उस फकीर की लाश को निहार करके कहने लगे, इसका मतलब है कि तेरा कोई दोष नहीं है। कोई बात नहीं, कहा इसकी औरत को उठाओ और ले जा करके इसे फांसी लगा दो, मार दीजिए इसे। उसके बाद में जो दीवान का लड़का बार बार सिफाई दे रहा था उसे पकड़ लिया। तू इधर आ, तू मेरे घर में क्यों घुसा? मैं तुझसे यह पूछ रहा हूं कि तू मेरे घर में क्यों घुसा है जो हमारी लड़की चिल्लाई? बोले सुनो महाराज, इसमें भी मेरा दोष नहीं है, तुम्हारी बेटी को चार चोर उठा करके ले गए, मेरा दोष नहीं है। अरे पूछो अपनी बिटिया से मैंने जाकी जान बचाई, अरे पूछो अपनी बेटी से मैंने जाकी जान बचाई, तुम्हारी लली के खातिर रे डाकू दे गिराई। महाराज देख लो तुम मंदिर में जाई, और करी न शादी मैंने बेटी ने दीनों दोष लगाई। सोई सुन के इतनी बात हो राजा के उड़ गए हैं, सोई सुन के इतनी बात। सारी कहानी जब सुनी तो उन्होंने अपनी बेटी को ही पकड़ करके सजा दी और उन तीनों को छोड़ दिया और जवाब दिया, बेटा माफ करना, मैं समझ गया कि तुम्हारा कोई कसूर नहीं है। तो तोता कहता है, सुन मैना, औरत कितनी बेवफा होती है।